हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं Chef Ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking chef Ashok.
तो आज मैं आपको बताऊंगा ghiya kofta curry कैसे बनाए थे। और कोफ्ते देखिए आप, कोफ्ते कितनी अच्छी तरह से ऑयल के अंदर फ्राई हो रहे हैं, कितनी अच्छी तरह घूम रहे हैं। इस तरह से आप सॉफ्ट से कोफ्ते आप बना सकते हैं। और कोफ्ते कभी बनाने हो तो उनको हाफ फ्राई करके रखें, पाँच मिनट के बाद पूरा फ्राई करें। तो आज मैं आपको ऐसे ही टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपके कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। और ग्रेवी देखिए कोफ्तों की, क्या ज़बरदस्त ग्रेवी है। इस ग्रेवी के साथ आप कोफ्ते बना के किसी को भी खिलाएंगे ना तो आपकी तारीफ़ ही होगी। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। तो घी के कोफ्ते बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा के जी लौकी ली है, एक लौकी ली है। सबसे पहले हम इसको पील करेंगे। ये देखिए इस तरह से आपने इसको पील करना है। ये रेसिपी मैं आपके साथ तो शेयर कर रहा हूँ क्योंकि लास्ट वीक मैंने घिया चना दाल बनाने की रेसिपी शेयर की थी, तो मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए थे कि घी के कोफ्ते बना के दिखाएँ। तो देखिए घी को आपने इस तरह से पील कर लेना है। पील करने के बाद हम इसको ग्रेट करेंगे। तो ग्रेट करने से पहले इसको छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड कर देना है। देखिए मैंने तीन पीसेस में इसको काट दिया है ताकि हाथ में पकड़ में अच्छे से आ जाए घिया। अब ग्रेट कैसे करना है, मोटी वाली साइड से भी ग्रेट कर सकते हैं, बारीक वाली साइड से भी आप इसको कद्दूकस कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे एक घिया जो है वो बारीक वाली साइड से ग्रेट करूँगा। ऐसा नहीं है कि मोटे वाली साइड से आप ग्रेट करेंगे तो पकेगा नहीं, आसानी से पक जाएगा। आप दोनों साइड से ग्रेट इसको कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सारा जो घी है उसको ग्रेट कर लिया है। इसके बाद हमने क्या करना है, इसके अंदर जो पानी होता है ना उसको निचोड़ना है। तो या तो आप इसको हाथ से निचोड़िए या फिर आप कोई भी एक कपड़ा ले लीजिए पतला सा, उसमें बांध के आप इसको निचोड़ सकते हैं। पानी निकालना ज़रूरी होता है, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा बेसन का यूज़ करना पड़ता है। तो देखिए ज़ोर ज़ोर से दबा के आपने इसका लगभग सारा पानी निकाल देना है। और ये देखिए घी का पानी निकालते टाइम आपने ना छन्नी रख लेनी है बाउल के ऊपर, ताकि घी को हम निचोड़ें तो घी जो पानी के अंदर ना जाए। और ये जो पानी इसको आपने फेंकना नहीं है, इसको हम तड़के में यूज़ करेंगे। तो सारा घी देखिए अच्छे से निचोड़ दिया। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अदरक बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे इसमें, और साथ में इसमें बारीक कटी हरी मिर्ची ऐड करेंगे। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने एक छोटा चम्मच डाला है। आधा छोटा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच इसमें जीरा पाउडर डालेंगे, भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है यहाँ पे मैंने। थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड किया है, साथ में थोड़ा सा Garm masala powder डालेंगे और कसूरी मेथी डाल दी है थोड़ी सी मैंने क्रश करके। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आप मसाले थोड़ा तेज़ खाते हैं तो मसालों की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, वैसे इतने ही मसाले काफ़ी हैं इसके अंदर। तो देखिए मसालों को अच्छे से मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम बेसन ऐड करेंगे। तो बेसन कितना डालना है, देखिए छोटे चम्मच से डाल रहा हूँ। तो पहले मैंने यहाँ पे पाँच छोटे चम्मच बेसन ऐड किया है। बेसन को घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने चम्मच से आपको मेजरमेंट तो दिखाया है बेसन डालने का, ताकि आपसे कोई गलती ना हो कोफ्ते बनाते टाइम। तो ये देखिए अच्छे से मैंने बेसन और घी को मिक्स कर लिया है। अब इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आपने तभी डालना है जब कोफ्ते बनाने हो, नहीं तो पानी छोड़ेगा घी और ज़्यादा। और इसमें दो छोटे चम्मच बेसन और ऐड करेंगे। तो टोटल यहाँ पे मैंने सात छोटे चम्मच बेसन ऐड किया और थोड़ा सा इसके अंदर बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग पाउडर से क्या होगा, कोफ्ते अच्छे से फ्राई करते टाइम फूलेंगे और अच्छे से फूलेंगे तो आपके कोफ्ते अंदर तक पकेंगे।
तो अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं। देखिए आप देख सकते हैं नमक डालने के बाद घिया जो है वो पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। तो जल्दी जल्दी से इसके बाद आपने ना कोफ्ते बना लेने हैं। बनाने कैसे हैं, देखिए हाथ को आपने गीला करना है हल्का सा, और गीला करने के बाद ज़्यादा इनको शेप नहीं देनी है। देखिए इस तरह से आपने हल्का सा इनको राउंड करना है और फ्राई करने के लिए ऑयल में डाल देना है। अब फ्राई करने के लिए ऑयल का जो टेम्परेचर है वो मीडियम होना चाहिए, ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है ऑयल का टेम्परेचर। अगर आप ज़्यादा गर्म तेल में कोफ्तों को फ्राई करने के लिए डालेंगे तो बाहर से एकदम से कलर आ जाएगा और कोफ्ते जो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो मीडियम फ्लेम में आराम से फ्राई कीजिए। और कोफ्ते बनाने के लिए कोई ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। देखिए हल्का सा हाथ से आपने कोफ्ते को राउंड करना है और ऑयल में फ्राई करने के लिए डाल देना है। जब सारे कोफ्ते ऑयल में फ्राई करने के लिए डाल दें तो इसके बाद आपने कोफ्तों को एक बार हिला देना है। और ये देखिए आप देख सकते हैं कोफ्ते थोड़ी देर के बाद ही ऑयल के ऊपर घूमना शुरू हो चुके हैं। अब आपने इनको मीडियम फ्लेम में कम से कम पाँच से छः मिनट तक फ्राई करना है। आराम से फ्राई होने दीजिए। ये देखिए कलर आना यहाँ पे शुरू हो चुका है कोफ्तों के ऊपर। तो पाँच मिनट हो चुके हैं फ्राई होते हुए। तो ऐसा कलर आने पे आपने कोफ्तों को निकाल लेना है, हाफ फ्राई करके रख लेना है। हाफ फ्राई कितनी देर रखना है, पाँच मिनट के लिए रखिए। पाँच मिनट का रेस्ट दीजिए। हाफ फ्राई करके फिर से इनको फ्राई करेंगे। तब तक ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो प्याज और तीन टमाटर लिए हैं। टमाटर अच्छे रेड कलर के लेने हैं आपने, तभी अच्छा कलर आएगा ग्रेवी में। टमाटरों की आपने प्यूरी कर लेनी है और प्याज को आपने एकदम बारीक काट लेना है, बिल्कुल बारीक काटी गए। देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने एक स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है और उसके अंदर तीन बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे थोड़ा हीट हो जाए तो आपने इसमें आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा डालना है। जीरे को आराम से तिड़कने दीजिएगा, तभी इसका फ्लेवर एक्टिवेट होता है। जीरा तिड़क चुका है। एक छोटा चम्मच आपने बारीक कटा हुआ लहसुन डालना है। लहसुन को आप कूट के भी डाल सकते हैं। तो देखिए लहसुन में जैसे हल्का सा कलर आ जाए तो आपने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। और प्याज डालने के बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में प्याज को अच्छे से पहले पका लेना है। तब तक पकाना है जब तक इसका जो मॉइस्चर है ना वो ख़त्म ना हो जाए। और रेसिपीज़ में मैं ज़्यादातर बोलता था कि हाई फ्लेम में प्याज को पकाना है, बट यहाँ पे आपने मीडियम टू हाई फ्लेम में प्याज को पकाना है ताकि प्याज जो वो सॉफ्ट रहे, क्रंच नहीं चाहिए हमें प्याज में। देखिए प्याज में अच्छा कलर आ चुका है। फिर हरी मिर्ची ऐड करेंगे इसमें बारीक कटी हुई, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक छोटा चम्मच यहाँ मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और आराम से अदरक लहसुन के पेस्ट को आपने पका लेना है। तो देखिए प्याज का कलर भी गोल्डन हो चुका है, अदरक लहसुन का पेस्ट पक चुका है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच देगी मिर्च पाउडर या कश्मीरी मिर्च पाउडर डालेंगे इसमें, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, कच्चा जीरा पाउडर ऐड किया यहाँ पे मैंने। और थोड़ा सा आपने तीखा करने के लिए लाल मिर्च पाउडर डालना है। गैस की फ्लेम एकदम लो कर देनी है। एकदम लो फ्लेम में तीस सेकंड के लिए अपने मसालों को पका लेना है। ज़्यादा नहीं पकाना है ना, मसाला कड़वा हो जाता है। और एक घी का वो पानी है वो ऐड कर देना है यहाँ पे, ताकि मसाले जो वो जले ना। तो घी का पानी डालने के बाद अपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में मसालों को अच्छे से पका लेना है। जब तक हमारा जो मसाला पक रहा है ना, तब तक जो कोफ्ते हमने रखे थे वो कोफ्ते फिर से फ्राई कर लेते हैं। तो फिर से मीडियम टू हाई फ्लेम में अपने कोफ्तों को फ्राई करना है यहाँ पे। कि देखिए आराम से फ्राई होने दीजिए, अभी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसके बाद फ्राई होने में, दो से तीन मिनट और लगेंगे आपको कोफ्ते फ्राई होने में।
कि देखिए, और कोफ्तों को आपने ना ऐसे हिलाते रहना है ताकि सारे कोफ्तों के ऊपर एक जैसा कलर आए, नहीं तो कोफ्ते जो है एक साइड से वाइट रह जाएंगे और एक साइड से ज़्यादा डार्क हो जाएंगे। तो दो बार आपने कोफ्तों को फ्राई करना है। दूसरी बार फ्राई करने का फ़ायदा यही होता है कि कोफ्ते अंदर तक आराम से पकते हैं। और ये देखिए अच्छा कलर आ चुका है कोफ्तों के ऊपर। तो ऐसा डार्क कलर आने तक आपने कोफ्तों को फ्राई करना है। और कोफ्ते देखिए अभी भी कितने सॉफ्ट हैं हमारे। तो इस तरह से आप घी के कोफ्ते बना के देखिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त बनेंगे। और ये देखिए मसाला, देखिए मसाला भी अच्छे से पक चुका है। जो मसाले में पानी था वो पूरी तरह से सूख चुका है। अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे, जो टमाटरों की प्यूरी बना के रखी थी। और टमाटर डालते हैं तो नमक जरूर डालिए साथ में। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने नमक ऐड किया है। अब गैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में अपने टमाटरों को तब तक पकाना है जब तक टमाटर दानेदार ना हो जाएं। इनका पूरा मॉइस्चर ख़त्म करना है, तब इनका खट्टा टेस्ट ख़त्म हो पाएगा। कि देखिए टमाटरों को यहाँ पे मैंने अच्छे से पका लिया है। फिर हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो दो छोटे चम्मच यहाँ पे मैंने दही ऐड किया है। दही डालने से ग्रेवी का टेस्ट है ना और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो दही को भी हाई फ्लेम में अपने टमाटरों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। और थोड़ी सी दही हमने इसके अंदर और ऐड करनी है। तो दो छोटे चम्मच दही मैंने इसमें और ऐड कर दिया है। थोड़ा थोड़ा करके दही यहाँ पे मैंने दो ऐड किया ताकि दही जो वो कर्डल ना हो, दही फटे ना। और एक बार दही को आपने अच्छे से फेंट के डालना है, दही के अंदर ना लम्स नहीं होने चाहिए। तो देखिए दही को भी मैंने थोड़ी देर पका लिया यहाँ पे। फिर हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। तो पानी जो आपने थोड़ा सा ज़्यादा डालना है क्योंकि जो हमने कोफ्ते बना के रखे हैं ना उनको भी ग्रेवी के साथ थोड़ी देर पकाया जाएगा, तभी वो कोफ्ते जो है वो ग्रेवी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाएंगे। तो ये देखिए बॉयल आने का वेट करेंगे। जैसे ग्रेवी में बॉयल आता है ना उसके बाद इसके अंदर कोफ्ते ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने ग्रेवी को एक बार टेस्ट किया था, ग्रेवी में नमक कम लग रहा था तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है। और देखिए ग्रेवी में बॉयल आना शुरू हो चुका था तो मैंने यहाँ पे कोफ्ते भी ऐड कर दिए हैं। और गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में कोफ्तों को ग्रेवी के साथ आठ से दस मिनट तक पकने देना है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप पतली ग्रेवी खाना पसंद करते हैं तो पाँच से छः मिनट तक कोफ्तों को ग्रेवी के साथ पकाइए और अगर आप थिक ग्रेवी में कोफ्ते खाना पसंद करते हैं तो आठ से दस मिनट तक ग्रेवी के साथ पकाइए। तो देखिए मैंने दस मिनट तक यहाँ पे ग्रेवी के साथ कोफ्तों को पका लिया है। लास्ट में आपने इसके अंदर थोड़ा सा Garm masala powder डालना है और थोड़ी सी आपने इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी डालनी है। कसूरी मेथी से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है ग्रेवियों के अंदर। और थोड़ा सा आपने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है। हरा धनिया की यूज़ मैंने थोड़ा सा ज़्यादा किया है। और थोड़े से आपने अदरक के जूलियन डाल देने इसके अंदर और इन सबको भी ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारी ghiya kofta curry बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, लच्छा पराठा के साथ भी खा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।